नमस्कार दोस्तों, हमारे इस Java Tutorial में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं बताऊंगा आप सबको Java buffered writer class के बारे में। Java buffer writer class, Java buffer reader class, इसके बारे में दोस्तों आज चर्चा करेंगे। अगर जो दोस्तों आप सबने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। Java buffered writer class क्या होता है दोस्तों। Java buffered writer class is used to provide buffering for writer instances, यानी कि Java buffered writer जो होता है, क्लास जो होता है, यह क्या प्रोवाइड करता है, buffering for write writer instance, यानी राइटर इंस्टेंस को क्या करता प्रोवाइड करता है, बफरिंग, बफरिंग प्रोवाइड करता है दोस्तों। जैसे आप अभी यूट्यूब में बफरिंग करता है, वही चीज़ है, जान लीजिए। It makes the performance fast, या क्या परफॉर्मेंस को फास्ट कर देता है। It inherits writer, क्या ये इनहेरिट क्या करता है, राइटर्स को इनहेरिट करता है क्लास को। The buffering characters are used for providing the efficiency writing of the single arrays, यानी सिंगल अरेज को जो है ये इफिशियंसी प्रोवाइड करता है बफरिंग को। तो दोस्तों इसका डिक्लेरेशन कैसे होगा, जैसे इसमें बफर जो राइटर होता है, क्लास जो होता है, इसमें क्या एक्सटेंड किया गया है, राइटर क्लास को एक्सटेंड किया गया है। बफर राइटर में क्या होता है, राइटर होता है इसके अंदर, जो कंस्ट्रक्टर इसका होगा बफर का, बफर राइटर का राइटर होगा इसके अंदर। उसके बाद जो है राइटर और इंटीजर साइज होता है दोस्तों। इसका मेथड क्या है क्लास का, void new line, new line, it is use to add new line by writing a line separator, एक लाइन सेपरेटर कर देता है दोस्तों। वाइड राइट इंटीजर सी, यानी कि इंटीजर सी जो है इसमें जो भी रहेगा करेक्टर टाइप का, उसको इंटीजर में कन्वर्ट करके जो है राइट करेगा। It is used for writing a single character, single character को राइट करने के लिए यूज़ किया जाता है। Void writer character, integer offset, integer length, integer write string भी आप कर सकते हैं इंटीजर ऑफसेट इंटीजर लेंथ के रूप में, और वाइड फ्लश और वाइड क्लोज, ये दोस्तों मेथड होता है। अब आता है एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में क्या करना है, example of the Java buffer buffered writer. तो इसमें क्या किया जाएगा एग्जाम्पल में, writing the data to the text file, एक टेक्स्ट फाइल में राइट किया जाएगा जावा बफर राइटर का यूज करके दोस्तों। तो इसमें दोस्तों एग्जाम्पल क्या है, सेम है दोस्तों, जैसे कि आपको फाइल राइटर बताया गया था। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्राई कैच को हटा दें, अगर जो एरर देगा दोस्तों तो ठीक है, कोई बात नहीं, एरर दे रहा है, ट्राई कैच करना पड़ेगा, ट्राई, और यहाँ पे जो है दोस्तों बंद कर दें, कैच एक्सेप्शन।
तो दोस्तों देखिए अब जो है रन टाइम एरर हट गया दोस्तों। अब देखिए फाइल writer है, न्यू फाइल writer. अब इसमें क्या है, हम डेस्टिनेशन भी दे सकते हैं फाइल का जो writer है। उसके बाद जो है बफर्ड writer, बफर writer क्या कर रहा था, क्योंकि हमारा फाइल फाइल writer एक writer टाइप का है, तो इसमें जो है बफर writer जो है इसमें जो है न्यू बफर writer में writer इसके अंदर पुट कर दिए, जो है इसका कंस्ट्रक्टर कंस्ट्रक्टर जो है इसमें कर दिए। उसके बाद बफर writer क्या करेगा, welcome to the Java pointer, इसको क्या राइट करेगा, स्ट्रिंग को राइट करेगा, बफर डॉट क्लोज। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है मेरा फाइल जो है टेस्ट आउट फाइल जो है आप देख सकते हैं, इसको मैं मिटा देता हूँ दोस्तों और उसको सेव कर दिया दोस्तों। देखिए देखिए खाली है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको हम रन कराते हैं दोस्तों, इसको रन कराते हैं। देखिए रन करने पे सक्सेस आ गया दोस्तों यहाँ पे। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारा राइट किया है कि नहीं राइट किया है। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं welcome to the Java point write कर दिया दोस्तों, तो ये क्लियर हो गया होगा। अब आता है दोस्तों Java buffered reader class, buffered reader class आता है। तो बफर Reader class जो क्या होता है, Java buffer reader class is use to read the text from the character based input stream, यानी करेक्टर बेस्ड जो इनपुट स्ट्रीम होता है, जैसे फाइल से हमें करना है, रीड करना है, तो वहाँ से जो है वो रीड करता है। It can be use the read data line by line by read line, यानी कि लाइन बाय लाइन जो है रीड करता है दोस्तों। यानी रीड लाइन करेंगे तो आपको लाइन बाय लाइन भी रीड करता है method. It makes the performance fast, या परफॉर्मेंस को फास्ट कर देता है। डिक्लेरेशन क्या होता है बफर Reader का दोस्तों, इसमें एक्सटेंड Reader किया गया दोस्तों, सेम वही चीज़ है। कंस्ट्रक्टर जो है बफर Reader का, Reader इसमें लगाएंगे, इसमें भी Reader लगाएंगे, इंटीजर साइज भी लगाएंगे। मेथड में क्या है दोस्तों, इंटीजर रीड, रीड करेगा, it use to reading the character, single character को रीड करेगा दोस्तों, ध्यान रखना है। Integer read, integer read character array, integer offset, integer length, या it is use the reading character into portion of the array, यानी पोर्शन ऑफ द अरे जो है रीड करेगा, जितना आप बताएंगे उतना भी यह रीड कर लेगा दोस्तों। उसके बाद सिंगल स्ट्रिंग जो है रीड लाइन क्या करता है, सिंगल लाइन को रीड करता है। Boolean ready, long, skip, void reset, mark, close, तो इतना होता है दोस्तों। अब आता है example का पोर्शन, कैसे हम इसको टेस्ट आउट, चलिए उसी को हम रीड करते हैं दोस्तों, जो हमारा है उसी को रीड कर देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों क्या है, अब इसको जो है हम इस कोड को ट्राई कैच ब्लॉक में रखते हैं। तो अगर जो रीड करेगा तो सक्सेस की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें प्रिंट कराना है दोस्तों, तो इसको हटा देते हैं। अब देखिए फाइल writer का यूज किया गया है दोस्तों, सॉरी फाइल फाइल Reader का, न्यू फाइल Reader डेस्टिनेशन पर दे दी है फाइल का, यानी क्या है डेस्ट आउट डॉट टेक्स्ट डी में है। फिर बफर Reader का एक इंस्टेंस इंस्टेंस क्रिएट किया जा रहा है, फिर बफर Reader में Reader जो है रखा जा रहा है। अब इंटीजर आई, हमारा इंटीजर आई एक वेरिएबल है। अब इसको राइट क्या करता है, वाइल, जब तक बी आर यानी बफर Reader जो है रीड कर रहा है। क्या रीड करता है? बफर Reader डॉट रीड ये इंटीजर निकालता है। यानी कि अब देखो व्हाइल लूप चला दिए क्योंकि एक करेक्टर को रीड करेगा दोस्तों। यानी कि आई जो है, आई बराबर read not equal to minus one, जब तक माइनस वन ना हो जाए तब तक जो है यह करेक्टर को प्रिंट करेगा। उसके बाद बफर Reader को क्लोज कर दिया, लास्ट में File Reader को भी क्लोज कर दिया गया दोस्तों। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं, इसको रन कराते हैं दोस्तों। तो जैसा किया गया वेलकम टू तो जावा पॉइंट, यानी कि ये जो भी करेक्टर था इसमें दोस्तों रीड कर दिया दोस्तों। अब इसमें अगर जो हम और भी कुछ टाइप कर देते हैं इसमें जो है, चलिए और कुछ भी टाइप कर देते हैं तो रीड करेगा दोस्तों। चलिए सेव कर देते हैं इसको, उसके बाद जो है फिर से जो है इसको रन कराते हैं। तो जो कुछ भी हमने टाइप किया था दोस्तों यहाँ पे आ गया है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है बफर्ड Reader class जो है यूज़ किया जाता है। अब दोस्तों आता है करेक्टर अरे Reader और करेक्टर अरे writer आता है दोस्तों। ये कैसे यूज होता है दोस्तों? Character array reader, character array reader, character array writer दोस्तों। तो जावा करेक्टर अरे यानी चर अरे Reader जो शॉर्टकट में है क्लास, या क्या या क्या करता है, ये भी रीड करता है दोस्तों। एक Reader है ये करेक्टर अरे, जो करेक्टर अरे को रीड करता है दोस्तों। इसके नाम से ही जो है पता चल रहा है। द करेक्टर अरे Reader या char array reader is composed of two words, दो वर्ड से कंपोज किया गया दोस्तों, करेक्टर अरे एंड Reader, दो चीज जो है इसमें लिया गया है। The char array reader class is use to read the character array, यानी करेक्टर अरे को ही रीड करता है दोस्तों ये, यानी कि एज ए Reader स्ट्रीम, इसके अंदर स्ट्रीम रहता है। It inherit the reader class, या क्लास क्या करता है, Reader को ही रीड करता है, सब में जो है Reader है। तो क्या करता है मेथड में क्या है दोस्तों, इंटीजर रीड है, ये सिंगल करेक्टर को रीड करता है दोस्तों, रीड करेक्टर अरे को रीड करता है, boolean ready, boolean mark, boolean skip, mark, reset, close दोस्तों। तो अब आता है जो example of character reader array, array class दोस्तों। अब देखिए अरे को रीड करता है दोस्तों, तो यहाँ पे जो है हम इसको एग्जाम्पल को जो है कॉपी कर लेते हैं और ट्राई कैच के अंदर भी जो है इसको हम रख देते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक कैरेक्टर का अरे बनाया गया है, वेरिएबल बनाया गया है। अब इसमें क्या रखा है, J A V A T P, ये सब रखा गया है दोस्तों। अब करेक्टर अरे Reader क्या करेगा, इसको रीड करेगा दोस्तों। अब न्यू करेक्टर अरे Reader, अब उसके अंदर जो है करेक्टर को हमको अरे को एक डालना पड़ेगा। अब इंटीजर के बराबर जीरो, एक वेरिएबल ले लिया गया है कि जो जीरो पोजीशन पे है, क्योंकि करेक्टर अरे जो है ये जीरो से इंडेक्स से स्टार्ट होता है दोस्तों।
अब देखिए फाइल के reader रीड, reader रीड क्या इंटीजर रीड करेगा, not equal to minus one, जब तक जो है एंड ऑफ करेक्टर या एंड ऑफ फाइल जो इस प्रकार से जो ना आ जाए तब तक जो करेक्टर को प्रिंट करेगा, सेपरेट करेक्टर को दोस्तों प्रिंट करेगा इसको। सिस्टम आउट प्रिंट के, अब देखिए के को भी प्रिंट करेगा, यानी इंडेक्स को भी यहाँ पे प्रिंट किया जा रहा है दोस्तों। तो जैसा कि इसको रन कराते हैं दोस्तों, क्या रिजल्ट आता है दोस्तों, देखिए अब आपको मैं बता रहा हूँ यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो चीज़ प्रिंट किया गया दोस्तों, करेक्टर। अब करेक्टर जो है के जो है हम उसको करेक्टर बनाया गया है, यानी कि जो भी हमारा के इंटीजर आ रहा है, हमारा जो भी के इंटीजर आ रहा है उस इंटीजर से कौन सा करेक्टर बनता है, तो यहाँ पे वो प्रिंट किया गया दोस्तों। उसके बाद उसके बाद जो है सेमी एक सेमी कॉलन प्रिंट किया गया दोस्तों। उसके बाद जो है ये के को प्रिंट किया गया, यानी कि उस इंटीजर को प्रिंट किया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे जे बराबर 106 है, ए बराबर सत्तानवे है, वी बराबर 118 है, ए बराबर सत्तानवे है, टी बराबर 116, इस प्रकार से दोस्तों प्रिंट किया गया है। तो अब आता है दोस्तों करेक्टर अरे राइटर। अब करेक्टर अरे राइटर को कैसे यूज किया जाएगा दोस्तों, तो इसमें भी करेक्टर अरे और राइटर यूज किया गया है। The character array writer class can be use to write common data to the multiple files, यानी कि कॉमन डाटा जो डेटा है, कॉमन डेटा है उसको मल्टीपल फाइल्स में राइट किया जा सकता है। This class inherit the writer class, यह क्लास जो है राइटर क्लास को यूज किया जाता है। इट इज़ बफर ऑटोमेटिकली, इसमें बफर जो है ऑटोमेटिकली होता है। Grow when the data is writing in this stream. अब इसका डिक्लेरेशन दोस्तों क्या है, इसमें राइटर एक्सटेंड किया गया है। मेथड में क्या है, इंटीजर साइज है, इंटीजर करेक्टर है, टू करेक्टर अरे भी कन्वर्ट किया जा सकता है इसको, यानी कि इसको जो है राइटर को टू करेक्टर अरे में स्ट्रिंग टू स्ट्रिंग में करेक्टर अरे अपेंड भी, करेक्टर को अपेंड भी कर सकते हैं हम राइटर में। अब character array write append character sequence के रूप में भी हम राइट कर सकते हैं। Character array writer append sequence और इंटीजर स्टार्ट इंटीजर लेंथ, यानी कहाँ से स्टार्ट किया जाएगा कहाँ से किया जाएगा। उसके बाद इसमें इंटीजर करेक्टर को भी राइट किया जाएगा, सिंगल करेक्टर को भी राइट किया जा सकता है इसमें बफर के रूप में। फिर राइटर करेक्टर सी इंटीजर अरे के रूप में है, इसको राइट किया जा सकता है दोस्तों। वाइड राइटर स्ट्रिंग को डायरेक्ट भी राइट किया जा सकता है। उसके बाद फ्लश रीसेट क्लोज, ये है इसके मेथड दोस्तों। अब इसमें हमको राइट कैसे करना है, देखिए मल्टीपल फाइल्स में ये रीड राइट करता है दोस्तों। अब इसको जो है हम क्या करते हैं, एग्जाम्पल से दोस्तों ज़्यादा क्लियर होगा ये। अब दोस्तों देखिए करेक्टर करेक्टर अरे राइटर यानी चर अरे राइटर, इसको आउट न्यू एक इंस्टेंस क्रिएट किया गया है। आउट जो है एक वेरिएबल है। अब क्या करता है, आउट में क्या राइट करता है, देखिए करेक्टर अरे में welcome to the Java point. अब पहले उसको जावा पॉइंट को हम राइट कर दिए, दोस्तों, यानी कि कैरेक्टर अरे writer जो है उसमें जावा पॉइंट को हम राइट कर दिए एक बार। अब देखिए इसमें तीन चार वेरिएबल जो एक फाइल writer बनाया गया है जिससे फाइल को राइट करने के लिए, एक दो तीन चार, यानी कि D A B C D. दोस्तों इसको हम डिलीट भी कर दें, कंफ्यूजन होगा। यहाँ पे देखिए पहले से पड़ा हुआ है, चलिए इसको हम डिलीट कर दिए दोस्तों। उसके बाद जो है अब यहाँ क्या करें, आउट डॉट, अब देखिए वही चीज़ जो है फाइल writer जो है राइट करेगा उसमें, यानी करेक्टर जो writer है आपका ये इसमें क्या करेगा, वही चीज़ सेम चीज़ आउट क्या है हमारा करेक्टर अरे है जो भी स्ट्रीम में उसमें राइट कर दिया गया है दोस्तों यहाँ पे। और उसके बाद फाइल का एक वेरिएबल क्रिएट किया गया है फाइल writer का। अब फाइल में जो राइट करेगा क्या रहेगा, out write F one, out write F two, out write two F two. उसके बाद एफ वन एफ टू को क्लोज कर दिया गया, प्रिंट करा दिया गया दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे जो है सक्सेस हो गया। अब हम देखते हैं कि हमारा क्या राइट किया है फाइल में। देखिए ए बी सी डी सब बन गया दोस्तों। देखिए जावा पॉइंट यहाँ भी राइट किया है, यहाँ भी राइट किया है दोस्तों, यहाँ भी राइट किया है दोस्तों, और यहाँ भी राइट किया है दोस्तों। तो दोस्तों अगर जो हमारी वीडियो पसंद आए हो तो दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। इसी के साथ नेक्स्ट कोडिंग में मिलेंगे, जावा कोडिंग में दोस्तों, या जावा प्रोग्रामिंग कह सकते हैं, या नया चैप्टर नया हेडिंग्स में। जय हिंद, जय भारत।